दोस्तों, रात की ढाई बजे हम निकल चुके हैं औरंगाबाद से, क्योंकि हमें तय करना था बहुत लंबा सफ़र। 200 किलोमीटर क्रॉस करके हमें जाना था हिंगोली डिस्ट्रिक्ट में। अगर आपने मेरी सारे पहले सीरीज़ देख चुके हैं तो आपको पता है कि हम Maharashtra में पंच jyotirlinga दर्शन करने आए हैं, जिसमें तीन jyotirlinga ऑलरेडी हमने कवर कर चुके हैं। तो हमारा नेक्स्ट डेस्टिनेशन था हिंगोली डिस्ट्रिक्ट के अंदर aundha nagnath jyotirlinga दर्शन करना। ये jyotirlinga का बड़ा मान्यता है। वैसे तो ये jyotirlinga आठवीं स्थान पे आते हैं, यानी आद्य स्थान पे आते हैं। और ये भी कहा जाता है कि धर्मराज युधिष्ठिर ने ये jyotirlinga बनाए थे अपनी चौदह साल की वनवास में। ये jyotirlinga जो है ये रेत से बनी हुई jyotirlinga है। जो मंदिर है वो बहुत ही बहुत ही सुंदर तरीके से बनाया गया है। हे, हेमादपंथी आर्किटेक्चर के हिसाब से साठ हज़ार स्क्वायर फीट के ऊपर ये मंदिर बनाया गया है। अगर आप इस मंदिर में आएंगे तो आपको दो तरीके की कलर दिखेगा मंदिर के ऊपर। नीचे वाला जो हिस्सा है वो ब्लैक पत्थर से है, ऊपर वाला जो हिस्सा है वो वाइट पत्थर से है। क्योंकि कहा जाता है कि औरंगज़ेब जब अपनी शासनकाल पे थे तो उन्होंने ये मंदिर को तोड़ने की कोशिश किए थे। आधा तो उन्होंने तोड़ ही चुके थे। उसके बाद रानी अहिल्याबाई जब आए अपनी शासनकाल पे तो उन्होंने बाकी आधा मंदिर को पुनर्निर्माण कराए थे। aundha nagnath की जो पंडित जी है, जिन्होंने हमारी रुद्राभिषेक करने में हमें मदद किया था, वो बहुत ही अच्छे इंसान है और बहुत सुंदर तरीके से हमारी जो पूजा है उसको संपन्न कराए। तो अगर आपको पूजा देना है aundha nagnath पे तो आप ये पंडित जी से आप कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं इनका जो कांटेक्ट नंबर है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, ताकि आप उनको कॉल करके अपनी पूजा पहले से बुक करा सकते हैं, to avoid all the like you know queue line line पे खड़े होके क्यू में जाके पूरा बुकिंग करने प्रोसेस के लिए। बट ये jyotirlinga एक बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान है, बहुत ही महत्वपूर्ण इम्पॉर्टेंट jyotirlinga है, जो आप अगर बारह jyotirlinga दर्शन कर रहे हैं तो इस jyotirlinga को ज़रूर दर्शन कीजिएगा। और ये भी कहा जाता है कि नागनाथ jyotirlinga जो द्वारका में है वो बारह jyotirlinga के अंदर है, लेकिन जो बारह jyotirlinga दर्शन करते हैं वो मतांतर में ये jyotirlinga भी दर्शन करते हैं।
अंतर्गतेन सहकुटुंब सहपरिवार यथाशक्ति यथामति अन्नदानार्थे संकल्प अहम करिष्ये। तत्सद कृष्णा। अभी हाथ जोड़िए, अभी आशीर्वाद मंत्र बोलता हूँ।
तो दर्शकों, आज मेरे साथ है Nagnath Dwarekar ji. He is a photographer himself and according to him यहाँ पर because of camera के चक्कर और अच्छे मोबाइल के चक्कर में आजकल Photographer का जो बिज़नेस है वो ख़त्म होने वाला है। तो ऐसा मतलब ठीक है, मैं कभी-कभी मानती हूँ कि technology is good, technology system is good, camera is good, but sometimes we need to take care of them as well, because ये लोग फोटोग्राफी का ही कोर्स किए हैं और यहाँ पर आके यही इनका काम धाम है कि ये फ़ोटो उठाए और अच्छे से करे। तो मैं नागनाथ जी का नंबर जो है मेरी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। जब आप, आप आते हो तो एटलीस्ट अकेला तो नहीं आओगे ना, फैमिली के साथ आओगे। अगर अकेला भी दर्शन करने आते हो तो आप इनका तो इन इनसे तो बात कर ही सकते हो और इनसे आप अच्छे से फ़ोटो ले लेंगे, मेरा रेफरेंस दे देंगे तो ये आपको थोड़ा सा सस्ता भी कर देंगे, है ना नागनाथ जी?
ओके कोई बात
<laughs> तो आप अपना नंबर बता दो। मोबाइल।
त्र्याण्णव छप्पन सदुसष्ट जीरो एक बाईस।
ठीक है, मैं इंग्लिश में ये अच्छे से करके आपको <laughs> बता दूंगी दोस्तों। तो ये ऐसा है।
वो तीन आदमी है, ती, तीन आदमी का पैर होता है सिक्स, यहाँ पे दिखा है चार, एक दो तीन चार, तो इसका छः बनाने का तो अलग तरह से देखना पड़ेगा।
हम्म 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 हम्म
इसको छिपाया तो ये आदमी पूरा बनता है, ठीक है, इसको छिपाया तो ये आदमी पूरा बनता है, और ये दोनों को छिपाया तो बीच वाला पूरा बनता है।
हाँ हाँ, क्या बात है, बड़ी सुंदर सा।
ये कला है।
हमारा इसके बाद का जो डेस्टिनेशन था वो था सबसे आखिरी jyotirlinga, जिसको कहते हैं parli vaijnath jyotirlinga, जो कि पार्ली महाराष्ट्र में बसे हुए हैं। parli vaijnath की jyotirlinga जो है वो मतांतर में वैद्यनाथ जी की jyotirlinga जो झारखंड में उसके साथ किया जाता है, बोला जाता है कि दोनों में से कोई एक रियल है, बट जो बारह jyotirlinga करते हैं वो चौदह jyotirlinga भी कर लेते हैं। अगर आप parli vaijnath की मंदिर में जाते हैं पूजा देने के लिए तो ये एक टिप्स है कि आप वहाँ पर मंदिर के संलग्न माता अन्नपूर्णा के मंदिर में जाके भोजन ज़रूर कीजिएगा। वो फ्री ऑफ कॉस्ट कॉस्ट होते हैं, बट आप अगर चाहे तो कुछ आप दान पेटी में दान भी कर सकते हैं। सो, दोस्तों, हमारा नासिक ट्रिप जो था वो शुरुआत थोड़ा सा अजीब से हो गया था, जिसके बारे में मैंने आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ। ये भैया हमें सेकेंड दिन से मिले और वो भी मतलब मेरी सिस्टर की दोस्त के वजह से ही मिले, तो thanks to Shubhankar as well. इन्होंने हमें बहुत अच्छे से घुमा के दिखाए, कोई ना नहीं, कोई चिक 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 नहीं। एक बजे निकलना है तो एक बजे भी इन्होंने निकले। एंड कितने जगह में हमारे पैसे सेव किए, लाइक टैक्स वैक्स में, वो तो मैं आपको बाद में बताऊंगी डिटेल्स में। तो अगर आपको कभी भी नासिक या फिर साउथ मतलब महाराष्ट्र में वेस्ट साइड में कहीं पर भी आना है तो इनसे कांटेक्ट ज़रूर कीजिएगा। इनका नंबर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, इनको कॉल कीजिएगा और ज़रूर इन्हीं से ही संपर्क कीजिएगा, बहुत ही अच्छे से घूमिएगा। Thank you so much. इनका नाम संतोष भैया है वैसे। <laughs> थैंक यू. और अभी हम लोग एयरपोर्ट में हैं, जा रहे हैं, जल्दी पहुंच गए। <laughs> नासिक एयरपोर्ट का एक प्रॉब्लम है जो फर्स्ट टाइम मैंने नासिक में ही फेस किए हूँ इस एयरपोर्ट में, वो है कि अगर आप जल्दी पहुंच जाते हो तो एयरपोर्ट में आपका एंट्री नहीं हो पाएगी जब तक गेट में कोई नहीं आएगा, काइंड ऑफ छः बजे। लाइक आज तक मैंने जितने भी एयरपोर्ट में गई हूँ वहाँ पर हर जगह में आपको एंट्री मिल जाता है, बट इस एयरपोर्ट में मुझे अजीब ही लगा। हमारा बेसिकली नौ बजे का फ़्लाइट है और हम औरंगाबाद से आ रहे हैं ऑलमोस्ट फाइव आवर्स ड्राइव करके, तो हमें लगा कि हमें थोड़ा सा जल्दी पहुंचना है। And we reached here around like five fifty four, five fifty five, और हमें कहा गया कि आप बाहर वेट कीजिए बिकॉज छः बजे गेट खुलेगा, उसके बाद ही आप एंट्री कर पाएंगे। तो please be careful about this because और कहीं नहीं, बट मुझे यहाँ पर एक्सपीरियंस तो ऐसा ही हुआ।